लेटना है। हम्म? हाँ।
Hello everyone, welcome to my channel. और कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और प्लीज़ चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो थोड़ी सी पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। और वैसे यहाँ पर ना आज सैटरडे का दिन था तो आ, कार्तिक ना आज स्कूल नहीं गया है। और अभी आप लोग देख रहे होंगे कितनी तेज़ वाली धूप जो है ना आ, वो आ गई है। और अभी सुबह के वही सात साढ़े सात ऐसे ही बज रहे हैं। तो ये उठ गया था, लेकिन ना आ, पता नहीं क्यों ठंडी लग रही थी कि क्या, तो फिर बोल रहा था सोना है इधर पे। तो फिर मैं उसको यहाँ पर है ना चटाई मैंने बिछा दी है तो लेट जा रहा है। और पता है कल मतलब कल के वीडियो में तो आप लोगों ने देखा ही है कि मैं मतलब है ना आ, ये आ, कल इतना सब कुछ इतना खुश था और सब <laughs> लेकर आया, सब कुछ किया, लेकिन ना जैसे ही आधी ही रात में आ, खा पी कर ही सोए हैं और बस इसका तबीयत जो है ना थोड़ी सी डाउन हो गई है। तो इस वजह से ना पता नहीं क्यों सिर दर्द कर रहा था, बता रहा था। और मतलब खाया पिया भी नहीं था ठीक ठाक से और सिर दर्द कर रहा था। तो फिर उसके बाद ना आ, मैंने इसीलिए थोड़ा सा तेल वेल मालिश की, अच्छे से लगाया ना तो हल्का सा बुखार ना कम हो गया था। अचानक से ना बुखार भी आ गई थी। तो जब घर का कोई भी मेंबर, बच्चे या कोई भी मेरे पति, कोई भी मेंबर ना इंसान बीमार हो जाता है ना तो फिर मेरा दिमाग ना काम करना बंद कर देता है, फिर दिमाग काम नहीं करता। तो फिर मैंने ना थोड़ा ही सा ही सूट किया था ये सैटरडे को, फिर मैंने कुछ ज़्यादा कुछ ख़ास किया नहीं क्योंकि मन ही नहीं लग रहा था, दिमाग ना काम भी नहीं कर रहा था। ये कपड़े जो है ना ये तो मैंने कल रात को ही धोकर रख दिए थे, बस मैंने फैलाए नहीं थे, ये मैंने अभी नहीं धोए हैं। तो ये रात को ही धोकर और रख दिए थे, फिर मैं रात में फैलाने नहीं आई थी छत में क्योंकि फिर अंधेरा ही था। तो फिर मैंने सोचा चलो सुबह ही इनको फैला दूँगी। तो अभी बस फटाफट से कपड़े जो है वो फैला दे रही हूँ और थोड़ी बहुत जो काम है वो करूँगी। जितने भी हाँ रात को तो वैसे भी मैंने कंप्लीट कर ही लिया था काम, बस अभी मुझे इनका टिफ़िन जो है वो बनाना है। अच्छा, जो अभी की जो धूप है ना वो पता नहीं किस टाइप की हो रही है। जैसे धूप में बैठो तो बहुत तेज़ वाली धूप लगती है और अंदर जाओ तो ठंडी लगती है। तो इस तरीके का भी ना मौसम हो रहा है। वैसे अभी ठंड कम नहीं हुई है, सुबह शाम ठंड लगती है और दोपहर के टाइम में ना बड़ी गर्मी सी लगने लगती है, एकदम बहुत तेज़ वाली धूप होने लगी है। तो कपड़े भी ना बड़ी जल्दी सूख जाते हैं अब।
मतलब सुबह डालो शाम तक ना उठाने लायक हो जाते हैं। तो देखिए यहाँ पर ना अब तेज़ वाली धूप ना मतलब बिल्कुल पाँच मिनट भी नहीं बैठ पा रहे हैं, ऐसी वाली धूप हो रही है। तो कार्तिक ना उठने लगा और गर्मी लगने लगी थी मतलब तेज़ धूप तो फिर वो उठ गया और कह रहा नहीं अब मैं नीचे जा रहा हूँ। मतलब इस टाइप की ना थोड़ी सी गर्मी ठंडी इस टाइप का भी मौसम हो रहा है। तो एकदम से भी ना ठंडी नहीं हुई, <laughs> ठंड वो सॉरी गर्मी ना एकदम से अभी नहीं आई है। तो वो इस टाइप का मौसम हो रहा। तो फिर मैंने चटाई हटा दी, मैंने कहा ये कपड़े डाल रही हूँ पानी निकलेगा तो वो चटाई गीली हो जाएगी, इसलिए मैंने उठा कर रख दिया है। कपड़े मैंने डाल दिए हैं। अभी ना पता नहीं थोड़ा उसका सिर बस दर्द हो रहा है, बुखार इतनी ज़्यादा नहीं है, बस थोड़ा सा थी हल्की हल्की, तो उसी टाइम मैंने उसको ठीक कर दिया था।
की तबीयत खराब थी और देखो कार्तिक अभी कितने
और और देना कॉर्नफ्लेक्स।
आपका कॉर्नफ्लेक्स पता है मैं थोड़ा सा बाहर गई थी तो इसने है ना चुपके से मैगी बनाकर खाई है, बर्तन ये रखे।
और बॉर्नवीटा ही दे दे।
वन बेटा दे रहे हैं। अभी तबीयत कैसी है? आज स्कूल भी नहीं गया, दिखाओ। कल ना इतना सामान ला के कार्तिक की तबीयत। ठीक है। हाँ? देखो। हाँ ठीक है, बुखार नहीं है। चलो पापा के लिए चाय बना दें। इनके लिए चाय बना देती हूँ तो उस खा लेंगे, क्योंकि ना अभी थोड़ा सा टाइम है, दस मिनट बचे हैं, साढ़े दस बजने में। डिब्बा तो मैंने लगा दिया है आज ना, ऐसे ही दाल चावल और रोटी बनाई है, सब्जी बनाई नहीं पाई क्योंकि सब वो नहीं काट पाई थी भाजी में ना।
तो ना यहाँ पर खाना पीना तो मैंने बना दिया था, बस मैं भाजी नहीं कर पाई थी तो वो नहीं बनाई, तो दाल चावल रोटी और आ, कुछ मतलब अचार वगैरह ना ये सब रख दूँगी। और हम लोगों का भी इतना मन नहीं था रात का, जो भी बचा कुचा रखा था वही हम लोग खा लेंगे, घर पे ही तो हैं, तो यही सब खा लेते हैं जो भी बच जाता है, क्योंकि फिर वो वेस्ट होता है और मैं अपनी आँखों के सामने खाना को वेस्ट होते हुए नहीं देख सकती। इसीलिए रात का जो भी बचता है मैं सुबह ज़रूर से खा लेती हूँ सबसे पहले, या तो नाश्ते ही में ले लेती हूँ या दोपहर में मैं वही खा लेती हूँ। फिर जो गर्म रहता है ना तो उसको हम हाँ बाद में खा लेते हैं, ऐसा कर लेती हूँ मैं। तो अभी ना इनके जाने का टाइम हो गया था। देखिए यहाँ पर ना मैं बना रही हूँ चाय, तो बस मैंने फटाफट से चाय जो है वो चढ़ा दी है। और अभी कार्तिक को हाँ वो क्या बोलते हैं हॉर्लिक्स वो पीना है, तो मैंने कहा हॉर्लिक्स ना दे के वो दे देती हूँ जो कल लेकर आई हूँ ना, क्या बोलते हैं उनको, आ, को फ्लेक्स है ना, कॉर्न फ्लेक्स, वो एक तो नाम भी ना नहीं आ पाता है, एक तो फर्स्ट टाइम लाई हूँ ना मैं। तो आज ना मैं वही उसको देने वाली हूँ। अच्छा इसकी एक जो ख़ास बात है ना, कम से कम ये है कि जो आ, जो कॉर्नफ्लेक्स मैं लेकर आई हूँ ना वो जिप लॉक वाला आ, मतलब जो पॉलीथीन है ना जिप लॉक वाली है तो लॉक हो जाती है। तो थोड़ा सा कम हो जाएगा ना उसके बाद मैं किसी डब्बे में भर दूँगी क्योंकि इतना बड़ा आ, इसके लिए तो मुझे लगता है बहुत बड़ा डब्बा चाहिए दो तीन किलो का डब्बा जो होता है ना आ, उसमें भी नहीं आएगा क्योंकि ये वो वैसे होते हैं ना मतलब आ, थोड़े से होते हैं फूले से तो ज़्यादा ही आ, रहते हैं। तो इस वजह से मैं सोच रही अभी इसी में रहने दूँगी और अच्छा भी है ये कम से कम ये है आ, ये जो जिप लॉक टाइप का जो है ना पॉलीथीन है तो वो पैक हो जाती है। तो अभी हम लोग उसी को काट रहे थे और ऐसे काटेंगे ताकि वो जिप लॉक जो टाइप का है ना वो ना कटे। तो मुझे ना ये नहीं पता था जब ये मैं बना रही थी ना आ, बना क्या रही थी इसको क्या है दूध में बस देना है। तो मुझे मैंने अभी फ़र्स्ट टाइम इसको दिया तो मैंने दूध में ना पानी नहीं डाला और कार वो पानी बोल रही सॉरी शक्कर नहीं डाली। और यहाँ पर कार्तिक ना चेक करके देख रहा था खा के देखा तो कहता मीठा नहीं है। पहले तो सच में मैं भी सोची कि ये मीठा ईठा होता रहता होगा जैसे आ, वो वाला आता है इसका चोको चिप्स वो मीठे होते हैं तो उसी टाइप का मैं सोची ये मीठा होगा। <laughs> तो इस वजह से मैंने दूध में शक्कर नहीं डाला फिर उसके बाद मैंने ऐसे ही दे दिया तो उतना ज़्यादा टेस्ट नहीं आ रहा था। अच्छा तो फिर मैंने कहा चलो अब शक्कर दूध जब भी गर्म करूँगी ना इस ये बनाने के लिए तो उसमें थोड़ी सी शक्कर डाल दूँगी तो और अच्छा लगेगा तो फिर वैसा ही लगेगा। तो यहाँ मैं उसके लिए दूध गर्म कर रही हूँ कार्तिक के लिए और उसी में थोड़ा सा ये जो कॉर्न फ्लेक्स है वो दे दूँगी। तो तो बस यहाँ पर देखिए चाय जो है वो बन गई है तो मैं चाय निकाल रही हूँ और यहाँ पर इनको चाय के साथ मैं टोस्ट दे दूँगी क्योंकि बोल रहे थे टोस्ट खाना है। तो कभी कभी खा लेते हैं, कभी नहीं खाते, ऐसा भी होता है, ऐसे रोज़ रोज़ हाँ मतलब नहीं करते हैं नाश्ता। मन के ऊपर रहता है, खाने के ऊपर ऐसा। तो ये और ये थोड़े से उस टाइप के है ना, टूटे वाले। हाँ फ्रेश ही रहते हैं, पर उन्हीं में ये थोड़े से ऊपर नीचे करने में टूट जाते हैं ना तो वही वाले। हाँ ये टोस्ट हैं। और यहाँ पर दूध भी गर्म हो गया है तो मैं इस, और देखिए यहाँ पर मतलब अपने हाथ से ले रहा है कार्तिक तो वो खुद ही कर रहा है कि मैं डालूँगा मैं डालूँगा और मैं सोच रही गिरा ना दे करके क्योंकि गर्म है दूध और वो बस खुद करने लगता है कोई भी काम।
तो यहाँ पर मैंने डाल दिया है, बड़े शौक़ से ले तो लिया है, पर जब खाने बैठा ना तो एक दो चम्मच बस खाया और कहता है कि अच्छा नहीं लग रहा मम्मी। तो फिर मैंने कहा, मुझे लगता है कि वो उसके कारण नहीं लग रहा था, हाँ मीठे के कारण कि वो मीठा नहीं है इस वजह से। फिर जब मैंने दोपहर के टाइम ना जब इसने ये छोड़ दिया था खा के, तो इसी में मैंने एक चम्मच शक्कर घोल के इसी में डाल के और थोड़ा सा मिक्स करके फिर खाया, तो तब सही लग रहा था। तो वही वो बोल रहा था। तो मैं यहाँ पर मैं भी चेक कर रही थी, कह रहा था खा के आ, मतलब मुझे भी खिला रहा था कार्तिक। तो फिर मैंने एक चम्मच खाया और इसके बाल देख देख के ना मुझे जब मैं वॉइस ओवर कर रही थी तो मुझे बहुत गुस्सा आ रही थी बाल देखने में, तो इतने ख़राब लग रहे थे। लेकिन देखिए अच्छे तो लग रहे हैं, आप लोग कह रहे हो कि अच्छे लग रहे हैं, लेकिन एक बार अगर ये ऐसी गलती हो जाए तो ये बार बार की बात हो जाती है ना, फिर पता नहीं इसकी आदत फिर वही ना हो जाए, इस वजह से मैं बोल रही थी। मुझे ना, मैं तो सही बताऊँ, मुझे बिल्कुल अच्छे नहीं लग रहे थे, पता नहीं किस टाइप की हेयर स्टाइल करवाया था इसने। तो और इसने खुद बोला होगा, मुझे ये भी लग रहा है, क्योंकि आ, हर कोई अपने मन से नहीं कर देता है, कुछ ना कुछ तो किया होगा इसने, <laughs> थोड़ी बहुत इधर उधर हुए इसके पापा और इसने बोला होगा। खैर ठीक है, अब इस बार तो कट गए हैं, अब अगली बार से ध्यान देंगे। और एक और कमेंट आया था, एक आंटी बोल रही थी कि कार्तिक मतलब अभी आ, बड़ा हो जाएगा तो बुढ़ापे में साथ नहीं देगा। तो ये तो अब इस पे मैं क्या बोलूँ, मुझे खुद नहीं समझ आ रहा। अब वो तो आप है ना उस उस मतलब अभी इस इस माहौल को देख रहे हो ना, इसीलिए आपने ऐसा बोले हो। और सही भी बात है, आपका कोई तजुर्बा गलत तो नहीं हो सकता। लेकिन मैं हाँ ये भी है कि अब जैसा हम सिखाएंगे और करवाएंगे तो वो बात अलग हो जाती है। तो अब उस टाइम को हम देख कर नहीं आए हैं कि बच्चे क्या करने वाले हैं, क्या नहीं करने वाले हैं। बस ये है कि उनके भरोसे तो हम नहीं रहने वाले हैं ना। तो तो बस यही, बस आप लोगों से तो मैं यही उम्मीद करूँगी कि आप लोग अच्छा अच्छा वाला आशीर्वाद दें कार्तिक को, और थोड़ी सी बुद्धि आ जाए तो अच्छे से मतलब साथ दे, हर चीज़ करे। तो बस आप लोग है ना थोड़ा सा उसको आशीर्वाद दीजिएगा तो शायद अच्छा फल मिल जाए। और यहाँ पर मैं बना रही, अच्छा ये हो गई है नेक्स्ट मॉर्निंग, मतलब मंडे का दिन है।
और यहाँ पर मैं बना रही हूँ ये नाश्ता। तो थोड़ा सा ये वेजिटेबल वाला मैंने सैंडविच बनाया है तो इनको खाना था तो मैंने कहा, और यही बोले कि अब मैं, मुझे भूख लग रही, नाश्ता बना दो तो मैंने फटाफट से यही बना दिया। वैसे पोहा बोल रहे थे, पर पोहा था नहीं, इस वजह से मैंने यही बना दिया। तो ये झटपट से बन गया है। तो बस आज का जो वीडियो है ना, यहीं पर एंड करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी को अच्छी लगी होगी। मैं मिलूँगी आप लोगों से अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye.